Move Tool Setting Move Tool को active करने के लिए Toolbox में जाएं और Move Tool आइकन पर क्लिक करें या Keyboard से W प्लेस करें टूल सैटिंग पैनल को ओपन करने के लिए मूव टूल आइकन पर डबल क्लिक करें मूव टूल या टूल बॉक्स के अन्या टूल और बेसिक इन्फोमेशन के लिए माया के बेसिक टूल से रिलेटेड हमारी वीडियो को जरूर देखें यदि आप माया सौफ्टियर के बिगनर हैं तो आपको वी वीडियो जरूर देखने चाहिए चलिए अब हम इस वीडियो को आगे बढ़ाएं उससे पहले मैं आपको कुछ और बाते क्लियर कर दूँ कि टूल बॉक्स में जितने भी टूल्स हैं उन सभी में बहुत सी सैटिंग कॉमन है खास दोर पर ट्रांस्फॉर्म टूल की सैटिंग में ये समानता काफी देखने को मिलती है या मिलेंगी इसलिए जो सैटिंग कॉमन है हम उन सैटिंग के बारे में बात नहीं करेंगे यदि आपको उनके बारे में जानना है तो मैं आल्रेडी डिटेल में उससे रिलेटेड वीडियो जिसका लिंक ओपर आई बटन पर दिया है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक मिल जाएगा ये जो विंडो आपके सामने दिखाई या दिख रही है यह मूव टूल सैटिंग की विंडो है टूल सैटिंग के नीचे मूव टूल की राइट साइड में रिसेट टूल और टूल हैल्प का बटन दिया है रिसेट के बारे में आप अच्छी तरह से जानते होंगे कि इस पर क्लिक करते ही आपके द्वारा टूल सैटिंग में जो भी चेंजिस ये गए हैं वह वैल्यू या सैटिंग चेंज होकर डिफॉल्ट वैल्यू या सैटिंग हो जाएगी टूल हैल्प टूल हैल्प पर क्लिक करके आपको टूल से रिलेटेड हैल्प मिल जाएगी लेकिन इसको यूज करने के लिए आपको नेट की जरूरत होगी यह लिंक आपको आटो डेस्क के ओफीसियल साइट पर ले जाएगी मूफ सैटिंग मूफ सैटिंग में लगभग सभी की सभी सैटिंग ऐसी हैं जो रोटेड और स्केल टूल सैटिंग में देखने को मिलेंगी इस टॉपिक को रोटेड टूल सैटिंग में बहुत दीटेल में बताया गया है इसलिए इस पार्ट को इसकेप कर देते हैं इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप चाहें तो देख सकते हैं जोइन ओरियंट सैटिंग और मूव स्नैप सैटिंग इन दोनों टॉपिक्स की सैटिंग के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे हम इस टॉपिक को देखें उससे पहले एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं मूव स्नैंग के आइञ्सेज ओरियंटेशन के बारे में एक्सेज ओरियंटेशन की बायडिफोल ओरियंटेशन बॉल्ड होता है परंथू रोटेट और scale setting में by default object orientation होता है ठीक है अब उन दोनों settings को समझते हैं कि इनके use से क्या-क्या प्रभाव पड़ता है joint orient setting automatically orient joint जब on होते हैं और आप skeleton में joint को move करते हैं तो joint offset की values अपने आप update हो जाती है यह सुनिश्चित करते हुए कि parent joint अपने first child joint को सही ढंक से point हो इसका use आप rigging करते समय कर सकते हैं जब हम object की basic rigging करेंगे तो इसके बारे में और detail में बाते करेंगे अब आप move snap setting भी देखें move snap setting नमने लेके following settings ट्रांसलेट करते समय polygon face के केंद्र और कोने पर snap होते हैं रिटें कंपोनेंट spacing या setting by default turn on रहता है इसका अर्थ है कि Maya relative spacing को maintain करता है जब component को move किया जाता है यदि आप relative space को preserve या सनरक्षित नहीं रखना चाहते तब आप polygon component को translate और snap करते हुए तो आप इस option को turn off कर सकते हैं snap to live polygon यहाँ आपको दो option मिलते हैं face center और vertex यह setting आपको एक live polygon के component जैसे face center और vertex पर ले जाने और snap करने देती हैं इसको अच्छे तरह से समझने के लिए how to snap with live को जरूर देखें यदि आप चाहते हैं कि इस topic पर वीडियो बनाओं तो please हमारे वीडियो को like और subscribe जरूर कर दें और comment box में अपनी राय जरूर दिखें जैसा कि मैंने वीडियो के सुरुआत में ही बताया था कि हम उन topics पर दुबारा बात नहीं करेंगे जिसे हमने किसी और tutorial में बता दिया है इसके बाद के जितने भी topics हैं हमने लगभक सभी के बारे में चर्चा की है यदि इन्हें दुबारा बताने की जरूरत भी पड़ी तो हम अपने आने वाली वीडियो में जरूर सामिल करेंगे आप लोग का एक like हमारे लिए बहुत माइने रखता है इससे हमें और मेहनत करने का प्रोच साहन मिलता है यदि आप 3D software को अच्छी तरह से सीखना चाहते हैं तो हमारे channel को जरूर subscribe कर दे subscribe करने का कोई भी charge नहीं है